अब एक एग्जांपल देखते हैं स्विच पे। यहाँ पे क्या है कि हम एक नंबर यूज़र से ले रहे हैं और यहाँ पे हम चेक करेंगे कि नंबर जो यूज़र दे रहा है वो वन है, टू है या कोई डिफरेंट नंबर है। तो ये इसलिए यहाँ पे नंबर स्कैन कर लिया, स्टोर करा लिया। अब स्विच, स्विच यहाँ पे क्या है कि वैल्यू किसमें स्टोर है, जो वैल्यू हमने लिया वो एन में स्टोर है। तो यहाँ पे क्या किया, स्विच के अंदर वो एन हमने कर दिया, क्यों? क्योंकि वो जाहिर है कोई इंटीजर ही होगा। अब क्या है कि केस वन, अगर वो नंबर वन हो जाए तो प्रिंट कर दे कि नंबर इज़ वन और ब्रेक, यानी कि डायरेक्ट यहाँ से बाहर आ जाए। अगर यहाँ पे यही ब्रेक अगर नहीं लिखेंगे तो number is one, number is two और number is other than something ये प्रिंट हो जाएगा। तो उसी को हम बोलते हैं फॉलिंग थ्रू या फॉल थ्रू। अब क्या है कि यहाँ पे अगर ये नंबर टू हो गया तो प्रिंट करेगा नंबर इज़ टू ब्रेक, और अगर ये वन या टू के अलावा कोई भी अगर दूसरा नंबर है तो वो किसमें आएगा, डिफ़ॉल्ट में। ये डिफ़ॉल्ट लिखा है, इतनी भी गंदी हैंड राइटिंग नहीं है यार। डिफ़ॉल्ट, यहाँ पे डिफ़ॉल्ट लिख दिया। और उसके बाद यहाँ पे क्या है कि प्रिंटफ, प्रिंटफ के बाद यहाँ पे है कि number is other than one और टू, यहाँ पे सेमी कॉलन हमारा है। और इसके बाद हमारा ये स्विच का जो बॉडी अब क्लोज हो गया और ये ब्रेसेज हमारा यहाँ पे आएगा। उसे प्रोग्राम अच्छा लगता है, यहाँ पे स्पेस नहीं था इसलिए मैंने यहीं पे लिख दिया। तो ये हमारा एग्जाम्पल हो गया किसका, स्विच का। यहाँ से ये आप लिख सकते हो प्रिंट एफ एक यहाँ पे जैसे सिंपल से नॉर्मल है, और देखना चाहो तो देख सकते हो, नहीं तो बस हो गया।